Hello everyone, welcome back to my YouTube channel 24 funny story. चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कहानी।
आज की कहानी सुनाने के बाद शायद आप भी चौंक जाओगे। आज की जो कहानी सुनाने जा रही हूँ, ये घटना पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता सिटी का इलाका है। 9 अगस्त 2024 की सुबह दस बजकर तिरपन मिनट के आसपास कोलकाता का एक मेडिकल कॉलेज है, RG kar मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल। यहाँ से व्यक्ति के पास फ़ोन आता है। फ़ोन करने वाले व्यक्ति ने कहा कि क्या आप लेडी डॉक्टर के पिता बात कर रहे हैं? उधर से कहा जाता है कि हाँ, बात कर रहा हूँ, जितनी जल्दी हो सके आप मेडिकल कॉलेज आ जाइए, आपकी बेटी की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। जैसे ही ये बात पिता ने सुनी, पिता को यकीन नहीं हो रहा था कि रात तो बात हुई थी, रात वो तो ठीक थी, पर अचानक से तबीयत ख़राब कैसे हो गई। इससे पहले कुछ और पूछ पाते तो फ़ोन कट जाता है, और जब फ़ोन कट जाता है तो पिता ने उस व्यक्ति का बाद एक के बाद एक के बाद फ़ोन करना शुरू कर दिया, लेकिन वो व्यक्ति फ़ोन नहीं उठा रहा था। हार थक कर कई बार हो जाते हैं, तब जाकर उस व्यक्ति ने फ़ोन उठाया। पिता पूछते हैं कि मेरी बेटी को क्या हुआ है कि आपकी बेटी की हत्या हो चुकी है। जैसे ही पिता ने बात सुनी तो वो रोने लगता है, लेडी डॉक्टर की माँ भी रोने लगती है। इससे पहले वो मेडिकल कॉलेज पहुँचते ही ये जानते हैं कि बेटी को हुआ क्या है। तब तक यह बात जानते, तब तक ये बात हजारों नहीं करोड़ों लोगों तक पहुँचती है, और जिस तरह से ये बात पहुँचती है लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं, आखिरकार ऐसे कैसे हो सकता है। इसके बाद नर्स हो या डॉक्टर हो या नेता हो, कोई भी हो, हजारों की संख्या में लोग सड़कों पर उतर जाते हैं। इस घटनाक्रम की सीबीआई जांच की मांग करने लगते हैं। फिर ये माँ बाप मोबाइलों के माध्यम से बड़ी संख्या में लोगों तक पहुंच जाती है, और जिसमें ये भी इस घटना को अंजाम दिया था उसका चेहरा भी लोगों के सामने आ जाता है। दरअसल ये घटना इंसानियत को शर्मसार करने वाली है घटना है। जिसने भी इस घटना के बारे में सुना वह सोचने पर मजबूर हो जाता है कि इंसानों की शक्ल में ये कैसा जानवर है। ये कहानी पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता सिटी का इलाका है, लाल बाजार। और लाल बाजार इलाके में RG kar मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल है। इसी मेडिकल हॉस्पिटल की चेस्ट मेडिसिन डिपार्टमेंट की पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन एक ट्रेनी डॉक्टर है। ट्रेनी डॉक्टर 8 अगस्त की रात लगभग 11 बजे के आसपास उनकी मां का फ़ोन आता है। मां अक्सर अपनी बेटी को फ़ोन करके ठीक ठाक ही पूछती थी, बेटी तुम कैसी हो, क्या कर रही हो, माँ तुम रोज़ फ़ोन करती हो, क्या बात है। तो पूछती है कि खाना खा लिया? तो तुमने बेटी कहती है कि हाँ। बेटी कहती है कि नहीं, अभी खाना खाने का टाइम नहीं हुआ।
खाने खाने का टाइम नहीं हुआ तो मरीजों को देखने जाना है, मैं फ़ोन रखती हूँ। जैसे ही मुस्कुराते हुए बेटी ने फ़ोन रखा तो माँ को सुकून मिल जाता है कि वो ठीक है। बेटी मरीजों को देखने के लिए चली जाती है कि वो डॉक्टर अभी ट्रेनिंग ले रही थी, पोस्ट ग्रेजुएशन की वो छात्र है। रात के दो बज जाते हैं तो पता ही नहीं चलता टाइम हो रहा था। वो अपने जूनियर से बात करती है कि तुम लोगों ने खाना खाया कि नहीं? जी हाँ, अभी तो वो खाना नहीं खा पाए, खाना खाते हैं। अब वो लेडी डॉक्टर अपने जूनियर, दो जूनियर होते हैं, उनके साथ बैठती है और हंसते मुस्कुराते हुए खाना खाती है। और खाना खाने के बाद वो कहती है कि मुझे थकान सी हो रही है, मैं थोड़ी देर आराम करती हूँ। चौथी मंजिल पर ही सेमिनार हॉल है। लेडी डॉक्टर वहाँ पर आराम करने जाती है। उसके बाद अगला दिन निकलता है। 9 अगस्त सुबह छः बजे के आसपास कुछ लोगों की नज़र पड़ती है महिला डॉक्टर के ऊपर। महिला डॉक्टर को जिस हालत में देखा जाता है उसे कोई देख नहीं पा रहा था। उनका जो शरीर था वो अर्धनग्न अवस्था में था। सर से लेकर पैर तक ऐसा कोई हिस्सा नहीं था जहां निशान ना हो। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसको शरीर को काटा हो, नोचा हो। अलग अलग जगह से आँखों आँखों या प्राइवेट पार्ट हो, सब जगह से खून बह रहा था। गर्दन भी की हड्डी टूट चुकी थी। अब घर वालों को सूचना दी जाती है, लेकिन दूसरे रूप में दी जाती है, तुम्हारी बेटी बीमार है। उसके बाद घर वाले परेशान हो जाते हैं। उसके बाद बताया जाता है कि तुम्हारी बेटी ने हत्या कर ली, लेकिन घर वालों को यकीन नहीं हो रहा था कि रात तो वो ठीक थी, अचानक से क्या हो गया। ये बात हॉस्पिटल से डॉक्टर के पास पहुंचती है, फिर नर्स के पास, फिर पूरे स्टाफ में पहुंच जाती है। जैसे जैसे ये घटना की बात लोगों तक पहुंच रही थी, लोगों को गुस्सा आने लगता है। उसके बाद डॉक्टर हो या नर्स हो, सब धरना प्रदर्शन करने लग जाते हैं। बात बीजेपी नेताओं तक पहुंच जाती है। बीजेपी नेता भी सड़क पर उतर आते हैं, कहते हैं इस मामले को दबाने का प्रयास किया गया था, कहीं ना कहीं पुलिस की भी भूमिका रही है, मेडिकल प्रशासन की भूमिका सही नहीं है और इस तरह से इस मामले को दबाने का प्रयास किया गया और सरकार पर भी उंगली उठाई जाती है। इसकी सीबीआई जांच होनी चाहिए। पुलिस ने इसके घर वालों को बुलवाया। पिता ने बेटी को जब अर्धनग्न अवस्था में देखा तो पिता का रो रो कर बुरा हाल था। लोगों का बस एक ही सवाल है कि लेडी डॉक्टर का इतना अच्छा स्वभाव है, इसकी इकतीस साल की उम्र ही थी, सबके साथ वह प्यार से बात करती थी, मदद करती थी, आखिर उनको कौन इस तरह से मारेगा, कौन इनका बलात्कार करेगा, कौन इनके शरीर के हर एक हिस्से को अपने दांतों से काटेगा, कौन इसकी गर्दन की हड्डी तोड़ेगा, हो कौन हो सकता है वो दरिंदा। हर किसी की जुबान पर एक ही सवाल था। पुलिस ने लाश को कब्जे में लिया, लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पोस्टमार्टम के बाद रिपोर्ट आती है। अब ये रिपोर्ट जब कहानी सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों में वीडियो वायरल होती है, लोगों में गुस्सा फैल जाता है। लोग कोलकाता की सड़कों पर उतरने लगते हैं। हर किसी का एक ही मकसद था कि जितनी जल्दी हो सके इसका खुलासा होना चाहिए। ज़्यादातर लोग फांसी की मांग कर रहे थे। अब जब दबाव पड़ने लगता है, अब चाहे केंद्र सरकार से हो या अलग अलग राज्यों से हो, जहां देखो वहां से दबाव पड़ना शुरू हो जाता है। ममता बनर्जी भी कहने लगती है कि हाँ, ऐसे फांसी ही होनी चाहिए।
आगे की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.